कई महिलाओं को जाइना infection बहुत ज़्यादा होता है। तो प्राइवेट एरिया में जो infection होता है कई महिलाओं को बहुत ज़्यादा और बार बार होता है। इस वजह से उनको अपने नॉर्मल लाइफ में भी काफ़ी तकलीफ़ें होती हैं। ये होता क्यों, कई कारण हो सकते हैं इसके पीछे। कई महिलाएं ये सोचेंगी कि वो काफ़ी ज़्यादा हाइजीन मेंटेन करती हैं, काफ़ी साफ़ सफाई से भी रहती हैं, फिर भी उनको ये क्यों हो जा रहा है बार बार infection. तो कई बार आप तो साफ़ सफाई से रह रही हैं, लेकिन आपके आसपास के लोग साफ़ सफाई से नहीं रहते हैं, तो उस वजह से भी ये infection बार बार होता है। यानी कि आप कई बार पब्लिक टॉयलेट यूज़ कर लेती होंगी, जहां आप डिसइनफेक्ट करना भूल जाती होंगी, या फिर घर के टॉयलेट में जो लोग यूज़ कर रहे हैं वो उसमें काफ़ी ज़्यादा जर्म्स होते होंगे, इस वजह से भी वो infection हो जाता है। अब यूरिन में भी ये infection पहुंच जाता है। यूरिन के वजह से बार बार यूरिन करते वक्त काफ़ी इचिंग होना, काफ़ी जलन महसूस होना, बार बार यूरिन आना, यानी फ्रिक्वेंट यूरिनेशन, थोड़ी थोड़ी मात्रा में फ्रिक्वेंट यूरिनेशन भी बढ़ जाता है इस infection के कारण। यूरिन का डार्क हो जाना, यूरिन में स्मेल आना, यूरिन सही से नहीं हो पाना, यूरिन करते वक्त काफ़ी पेन होना या फिर काफ़ी जलन टाइप का होना, बर्निंग टाइप का आपको महसूस होना, ये सारे ही infection के लक्षण हैं। ये infection मैंने बोला कि ये अधिकतर क्यों होते हैं, तो ये अनहाइजीन की वजह से भी होते हैं। कई बार कम पानी पीने की वजह से भी ये infection बढ़ जाता है। अगर आप कम पानी पी रही हैं तो infection और ज़्यादा बढ़ने लगेगा। बर्निंग, इचनेस और ये फ्रिक्वेंट यूरिनेशन कम कम मात्रा में होना, बार बार जाना, इसकी वजह से ये भी बढ़ जाएगा। और कई महिलाओं को तो ये हर महीने या हमेशा ये infection होते रहता है। इससे बचने के लिए क्या कर सकती है? कई बार अब ये जो प्रॉब्लम हो रही है, काफ़ी ज़्यादा इचिनेस हो रही है, जलन हो रही है, दर्द होते रहता है, infection काफ़ी बढ़ जाता है, तो इस वजह से रिलेशन में भी काफ़ी दिक्कतें आती हैं और इस वजह से, इस infection की वजह से कंसीव भी नहीं हो पाता है कई महिलाओं को pregnancy. हाँ, infection की वजह से pregnancy conceive कर पाना मुश्किल होता है। एक तो अनकंफर्टेबल होना रिलेशन में, दूसरा infection इतना बढ़ जाता है कि इस वजह से भी फर्टिलाइजेशन या implantation नहीं हो पाता है। इसको कम करने के लिए होम रेमेडी ही आपके लिए कारगर साबित हो सकता है। सबसे पहला होम रेमेडी आपके किचन में ही मिल जाएगा, जो कि अजवाइन है। अजवाइन के पानी को आपको खौला देना है, यानी उबाल लेना है, उसको छान लेना है, उस पानी से वॉश करना है इंटीमेट एरिया को। दूसरा नीम, अगर घर के आसपास नीम के पौधे हैं, उसके पत्ते को निचोड़ लें, अच्छे से उसको उबाल लें, 10 से 15 मिनट तक उबलने दें, उसको छान लें, उस पानी से भी वॉश कीजिएगा तो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगा।
तीसरा, उस अजवाइन की धूनी भी आप ले सकती हैं। धूनी भी बहुत ज़्यादा कारगर साबित होता है infection को ख़त्म करने में। कई बार ये infection महिलाओं के पीरियड पर भी इनका असर पड़ता है infection की वजह से। पीरियड सही से नहीं होना या फिर ब्लड फ्लो अच्छे से नहीं हो पाना या फिर पीरियड में काफ़ी ज़्यादा पेन होना, तो ये सारे कारण भी बन सकते हैं infection के। अब नेक्स्ट उपाय ये है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। पानी अगर आप पीती हैं तो ये infection का जो बर्निंग है, इचिनेस है, कम कम मात्रा में यूरिन आना है, वो कम होगा। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएं। धन्यवाद।